फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं मिक्स्ड रिप्रेजेंटेशन। तो दोस्तों, मिक्स्ड रिप्रेजेंटेशन का कॉन्सेप्ट एक ही है, लेकिन दो कंट्रीज में इसे अलग-अलग नामों से जाना जाता है। ये जर्मनी में इस्तेमाल होता है और न्यूजीलैंड के पार्लियामेंट्री इलेक्शन में इस्तेमाल होता है। दोस्तों, जर्मनी में इसे ADDITIONAL NUMBER SYSTEM के नाम से जानते हैं और न्यूजीलैंड में इसे एम एम, एम एम पी के नाम से जानते हैं, अर्थात MIXED MEMBER PROPORTIONAL REPRESENTATION। लेकिन दोस्तों, दोनों चीज एक ही है। तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं। So mixed representation is blend of first past the post and list system. So I assume कि आपने मेरे उन दोनों वीडियोस को देखा है और अगर आपने देखा है तो आपको समझ में आ ही जाएगा। तो दोस्तों, इसको इस्तेमाल हम कब करते हैं, पहले इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो मैं तीन पॉलिटिकल पार्टी का यहाँ नाम लेकर चल रहा हूँ, स्टार पार्टी, सन पार्टी और मून पार्टी। तो दोस्तों, इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में देखिएगा इन पॉलिटिकल पार्टीज को, ठीक है। ऐसे कोई पार्टीज नहीं है, हाइपोथेटिकल है। कभी-कभी होता क्या है कि आप चाहते हैं कि जो सरकार है केंद्र पर या राज्य स्तर पर, वह सन पार्टी का हो, लेकिन दोस्तों आपके क्षेत्र से जो सन पार्टी का कैंडिडेट खड़ा होता है वह बहुत ही घटिया है, आप उसको नहीं पसंद करते। आप किसको पसंद करते हैं? आप पसंद करते हैं स्टार पार्टी के कैंडिडेट को आपके क्षेत्र से। आप चाहते हैं कि भाई मेरे क्षेत्र से तो स्टार पार्टी का कैंडिडेट जीत जाए, लेकिन सरकार बने तो सन पार्टी का बने। तो आप कैसे वोट डालेंगे? हाफ हाफ तो नहीं डाल सकते कि आधा इसको दे दो आधा इसको दे दो। तो दोस्तों, इसी दुविधा को दूर करने के लिए मिक्स्ड रिप्रेजेंटेशन के कॉन्सेप्ट को लाया गया। यहाँ क्या होगा कि अगर आप चाहते हैं कि कैंडिडेट किसका जीते तो स्टार पार्टी का, तो पहला जो वोट आप डालेंगे, आपके पास दो वोट होगा चुनाव में, आप जो पहला वोट डालेंगे वह कैंडिडेट के लिए डालेंगे, आप डालेंगे स्टार पार्टी के लिए। मतलब ये कैंडिडेट का वोट हुआ कि आप किस पार्टी के कैंडिडेट को जिताना चाहते हैं, और आप दूसरा वोट डालेंगे वो डालेंगे पार्टी के लिए, लिस्ट सिस्टम की तरह। और इसमें यह डिसाइड होगा कि आप किस पार्टी की सरकार को चाहते हैं कि वह सत्ता में आए। तो दोस्तों, आप यहाँ पे सन पार्टी का नाम डालेंगे, जो समस्या है आपका वो दूर हो गया। हाँ, ऐसा भी हो सकता है कि आप चाहते हैं कि सन पार्टी की सरकार भी बने और जो सन पार्टी का कैंडिडेट भी आपके क्षेत्र से वह भी बहुत अच्छा है, तो आप पहला वोट और दूसरा वोट जो कैंडिडेट वाला वोट है और जो पार्टी वाला वोट है वह एक ही पार्टी को डाल देंगे, टेंशन ही नहीं है।
तो इसी चीज को दूर करने के लिए, इसी दुविधा को दूर करने के लिए मिक्स्ड रिप्रेजेंटेशन आया। इसमें क्या होता है मिक्स्ड रिप्रेजेंटेशन में कि दोस्तों जो कुछ सीट्स होती हैं वह फर्स्ट पास्ट द पोस्ट की तरह कंस्टिट्यूएंसीज में बंट जाती हैं और कुछ सीटों पर लिस्ट सिस्टम के तरह चुनाव होता है। तो अगर एग्जाम्पल देखें फिनलैंड का, एक देश मैंने मान लिया है, इसमें हंड्रेड सीट्स हैं पार्लियामेंट में, तो इसके 50 सीटों को कंस्टिट्यूएंसीज में बांट दिया गया, पूरे देश को 50 कंस्टिट्यूएंटी में कॉन्स्टिट्यूएंसी में बांट दिया गया, one two three four forty nine fifty बांट दिया गया। अब दोस्तों यहाँ अगर आप कंस्टिट्यूएंसी नंबर वन के वोटर हैं तो आप वोट करेंगे, फर्स्ट वोट कैंडिडेट को डालेंगे, सेकंड वोट पार्टी को डालेंगे। तो आपने वोट किया तो यहाँ से फर्स्ट पास्ट द पोस्ट की तरह जिसको मैक्सिमम वोट्स जिस कैंडिडेट को आएँगे वह कैंडिडेट जीत जाएगा। तो डिपेंड करेगा 50 जो फर्स्ट पास्ट द पोस्ट की सीटें हैं उसमें किसका कैंडिडेट कितना सीट लाया। जैसे में हमारे यहाँ का विधानसभा का रिजल्ट डिक्लेयर होता है कि या लोकसभा का रिजल्ट डिक्लेयर होता है कि 543 सीट्स में ये पार्टी इतना सीट जीत गई, तो इस तरह से होगा। लेकिन बाकी के जो 50 सीटें बची उस पर कैसे चुनाव होगा, उस पर कैसे जो पार्टीज हैं वो विनर डिक्लेयर होंगी, तो लिस्ट सिस्टम की तरह होंगी। तब क्या होगा कि जितने भी पचासों कंस्टिट्यूएंसी के मिला के टोटल वोटर्स हैं उनको काउंट कर लिया जाएगा और उनके सेकेंड वोट को अर्थात पार्टी वोट को देखा जाएगा कि वह किसको वोट दिए हैं। उसके बाद परसेंटेज निकाल लिया जाएगा कि किस पार्टी को कितने वोट पूरे के पूरे कंट्री से प्राप्त हुए हैं। अब यहाँ कंस्टिट्यूएंसी को नहीं देखा जाएगा, अब पूरा का पूरा देश एक कंस्टिट्यूएंसी में कन्वर्ट हो जाएगा, जैसे कि लिस्ट सिस्टम में होता था। और दोस्तों जितना परसेंटेज ऑफ वोट जिस पार्टी को मिलेगा उतना ही सीट्स उस पार्टी को पार्लियामेंट में मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर सेकेंड वोट जो लोगों ने दिया वह अगर 20 परसेंट पूरे देश में मिला, किसको मिला? सन पार्टी को। तो सन पार्टी को टोटल कितने सीट मिल जाएँगे? तो जो 50 ये सीटें हैं लिस्ट सिस्टम वाली, इसके 20 परसेंट सीट्स मिल जाएँगे, अर्थात 10 सीटें उसको एलोकेट की जाएँगी और 10 सीटों पर उनका एमपी होगा। तो इस तरह से चुनाव होता है मिक्स्ड रिप्रेजेंटेशन का। तो अगर एक रियल लाइफ का एग्जांपल लें तो न्यूजीलैंड है, न्यूजीलैंड और जर्मनी में ऐसे चुनाव होते हैं। न्यूजीलैंड में टोटल जो सीटें हैं पार्लियामेंट की वह 120 हैं, 71 पर कैंडिडेट खड़े होते हैं, जैसे कि मैंने ये 50 ऐसे बना के दिखाया आपको, और 49 पे लिस्ट सिस्टम से चुनाव होता है।
जैसे कि मैंने आपको बताया, इसी तरह से चुनाव वहाँ होता है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर आप कॉन्सेप्ट को नहीं समझे हैं तो आप फर्स्ट पास्ट द पोस्ट और लिस्ट सिस्टम वाले मेरे वीडियोस को जाकर एक्सेस करके देख लें। 110% गारंटी देता हूँ कि आपको समझ में आ जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों। If you liked my video दोस्तों, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।